नमस्कार, Live Cities में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ प्रीति झा। शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव K K Pathak के फरमान से जहां शिक्षकों के बीच खौफ देखने को मिल रहा है, तो वहीं अब उनके फरमान से जो डीईओ हैं, जिला शिक्षा पदाधिकारी हैं, वो भी अब अलर्ट मोड पर चले गए हैं। जी हां, दरअसल शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव K K Pathak ने अब उन्हें भी नए काम में लगा दिया है और अब स्कूलों की जो रोज़ाना रिपोर्ट है और स्कूलों की क्या दशा है वो लगातार रोज़ाना K K Pathak तक पहुंचेगी। इसको लेकर शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव K K Pathak ने प्रेस कॉन्फ्रेंस किया सभी डीईओ के साथ और डीईओ को यह आदेश दिया है कि रोज़ाना आप हर एक एक स्कूल में पहुंचेंगे और वहां की व्यवस्था को देखेंगे, चाहे वो शिक्षकों की उपस्थिति ही क्यों ना हो जाए या फिर बच्चों की उपस्थिति ही क्यों ना हो जाए। इन तमाम जो चीज़ें होंगी, जो व्यवस्था होगी, उसकी रिपोर्ट आप शिक्षा विभाग में रोज़ाना भेजेंगे। और वहीं यह भी कहा गया है कि आप एक लिस्ट तैयार कर लें कि किस दिन आप कौन से स्कूल जाएंगे। तो बता दें आपको कि K K Pathak ने डीईओ को कहा है कि हर दिन स्कूलों का जायजा लिया जाएगा और शाम में इसकी रिपोर्ट जो है वो शिक्षा विभाग में भेजी जाएगी और उन रिपोर्ट को देखा जाएगा कि आखिर जो भेजी गई है रिपोर्ट उसमें कितनी सच्चाई है, नहीं है। और वहीं अपर मुख्य सचिव K K Pathak ने सभी डीईओ को निर्देश भी दिया है कि वो पंद्रह दिनों में किन पंद्रह स्कूलों का निरीक्षण करेंगे, इसके लिस्ट भी भेजें। इसके बाद उन स्कूलों में छात्रों की उपस्थिति हो जाए, एडमिशन हो जाए, साफ सफाई, लाइब्रेरी, स्मार्ट क्लासेस वगैरह की जो व्यवस्था है उसकी जायजा लें और इसी के साथ इसकी रिपोर्ट भी भेजें। बता दें कि K K Pathak जिस जिले में ज़्यादा सक्रिय रहते हैं उस जिले में पूरे दिशा से जो शिक्षा विभाग है वो भी अलर्ट मोड पर रहता है और अब डीईओ को भी उन्होंने एक्टिव रहने के लिए कह दिया है और उन्हें भी यह बता दिया है कि कैसे वो रोज़ाना स्कूलों का जायजा लेंगे और उनके उपस्थित होने की जानकारी से व्यवस्था में कोई लापरवाही नहीं की जाएगी। साथ ही जिन स्कूलों का निरीक्षण जिला शिक्षा पदाधिकारी करेंगे, एक सप्ताह के बाद उनकी साप्ताहिक रिपोर्ट भी विभाग को भेजी जाएगी। इसके पीछे की वजह यह है कि शिक्षा विभाग के अधिकारियों को यह पता चल सकेगा कि डीईओ के निरीक्षण के बाद भी स्कूल की स्थिति में आखिर क्या बदलाव हुआ है, क्योंकि ऐसे तो यह देखने को मिलता है कि जब भी इसके बारे में स्कूलों के शिक्षकों को जानकारी मिलती है या फिर शिक्षा विभाग के अधिकारियों को जानकारी मिलती है कि K K Pathak स्कूलों का निरीक्षण करने के लिए पहुंच रहे हैं, तो सभी अलर्ट हो जाते हैं, एक्टिव हो जाते हैं और सभी चीज़ें जो है वो व्यवस्थित करने में लग जाते हैं। लेकिन अब K K Pathak ने डीईओ को भी काम जो है वो सौंप दिया है और बता दिया है कि रोज़ाना आप एक एक स्कूल में जाएंगे और इस स्कूल की जो एक रिपोर्ट है वो तैयार करेंगे और रोज़ाना की रिपोर्ट जो है वो शिक्षा विभाग को देंगे, यानी कि रोज़ाना अपडेट उस स्कूल का K K Pathak तक जाएगा। और वहीं उन्होंने यह भी बताया कि जिन जिन स्कूलों का आप निरीक्षण करेंगे फिर साप्ताहिक रिपोर्ट भी आपको देनी है। इससे इस बारे में पता चल पाएगा कि आखिर डीईओ यानी कि जिला शिक्षा पदाधिकारी ने जिन स्कूलों का निरीक्षण किया है आखिर उसमें कोई सुधार हुआ है या नहीं हुआ है। ये खास करके इसलिए भी किया जा रहा है जहां यह देखने को मिलता है कि K K Pathak ने जो आदेश दिया है उसमें काम तो हो रहे हैं, शिक्षक सुन तो रहे हैं, लेकिन कई बार थोड़े ढीले पड़ जाते हैं, सुस्त पड़ जाते हैं या फिर उसे नहीं मानने लगते हैं। तो वहीं अब DEO से कह दिया गया है कि रोज़ाना आप एक एक दिन स्कूलों में घूमेंगे और उसकी रिपोर्ट, रोज़ाना रिपोर्ट आप शिक्षा विभाग को सौंपेंगे और K K Pathak की नज़र उस रिपोर्ट पर भी रहेगी। चैनल को सब्सक्राइब करें, Facebook पेज को लाइक करें। वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद।